हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज आप एक ऐसा video editor के बारे में जानने वाले हैं जो capcut से भी बेस्ट है। जी हाँ, सिर्फ capcut नहीं, ये video editing app CapCut plus Alight Motion दोनों से ही बेस्ट है। और ये जो video editing app के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये पहले सिर्फ आईओएस डिवाइस के लिए अवेलेबल था, लाइक आईफोन्स वगैरह के लिए, लेकिन अब आप इसे एंड्रॉयड फ़ोन में भी यूज कर सकते हो, वीडियो एडिट कर सकते हो। और ये video editing app इतना अच्छा है कि ये Capcut एंड alight motion दोनों को बीट कर सकता है। जी हाँ, तो वीडियो पर एंड तक बने रहे, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा इस video editing app के बारे में। तो चलिए सबसे पहले हम अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जिस ऐप की हम बात कर रहे हैं उसका नाम है Blur app. इसे आप ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। एंड हाँ, वीडियो में आगे मैं आपको बताता हूँ कैसे एंड कहाँ से आप इसे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे ही आप इसे ओपन करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको सिंपली से स्टार्ट क्रिएटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो आप यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट का नेम रख सकते हो। लाइक यहाँ पे हम इसका नेम रख देते हैं लेट्स स्टार्ट. उसके बाद आप यहाँ से इनका जो रेशियो होता है अपने वीडियो का, उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। काफ़ी सारे आपको यहाँ रेशियो में देखने को मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पे नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर आपको यहाँ पे रेजुलेशंस देखने को मिल जाता है, फ्रेम रेट देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ से इन्हें सेलेक्ट करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपका यहाँ पे एक प्रोजेक्ट बन जाएगा। ठीक है, अब आपको यहाँ पे हर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि हमें एक वीडियो को एडिट करने के लिए चाहिए होता है। जैसे कि अगर आपको लिरिक्स वीडियो बनाना है तो टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको डायरेक्ट वीडियो को एडिट करना है तो वीडियो एंड फोटो का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो अगर आप वीडियो ऐड करना चाहते हो तो वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके डिवाइस में जितने भी वीडियोज़ होंगे वो सारे यहाँ पे आ जाएंगे। जिसे आप एडिट करना चाहते हो उसे यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यूजिंग रिसोर्सेज के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक कर दो तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। ओके, वीडियो ऐड हो जाने के बाद आपको यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो देख सकते हो ट्रिम, स्प्लिट वगैरह ये सब सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। उसके बाद जैसे आपको alight motion में ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन मिलता है, सिमिलरली आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। और इसमें सभी चीज़ों को कैटेगराइज कर दिया है, जो कि और एक प्लस पॉइंट है। ठीक है, की फ्रेमिंग, ये सब ग्राफ वगैरह, मोशन ब्लर, सारा चीज़ आपको यहाँ मिल जाता है। एंड हाँ, alight motion में क्या होता है कि मोशन ब्लर हमें अलग से अप्लाई करना पड़ता है, बट इस ऐप में आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। मतलब कि आप इसमें जस्ट कुछ भी चीज़ें चेंज करो एंड यहाँ से इसे इनेबल कर दो, जितना रखना है उतना, और हो जाएगा। ठीक है, तो ये और भी इजी कर दिया इस एप्लीकेशन में।
फिर आपको यहाँ पे और भी ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि रिप्लेस, टाइम रैम्पिंग और और भी सारे चीज़ें जो कि एक video editing app में होने चाहिए। ओके, तो ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अब बात रहा कि क्या इफेक्ट इस एप्लीकेशन में हमें मिलता है, जैसे कि अच्छे अच्छे वाले इफेक्ट हमें capcut ऐप में बहुत सारे इफेक्ट मिल जाते हैं, तो क्या हमें इस एप्लीकेशन में भी इफेक्ट मिलते हैं? तो जी हाँ, आपको capcut ऐप के जैसे ही इसमें भी आपको काफ़ी सारे इफेक्ट मिल जाते हैं, जो कि इस एफएक्स वाले सेक्शन में रहेगा। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी सारे इफेक्ट मिल जाएंगे, जैसे कि एच डी आर इफेक्ट चाहिए तो एक क्लिक में आप यहाँ से एच डी आर इफेक्ट अपने वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। एक्सपोजर चाहिए तो एक्सपोजर आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि इसमें भी आपको काफ़ी सारे इफेक्ट मिल जाते हैं। बॉडी इफेक्ट की बात करें तो बॉडी इफेक्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ग्लो में जाएंगे तो यहाँ पे आपको ग्लो इफेक्ट भी मिल जाएंगे काफ़ी सारे, ठीक है। ये वाला ग्लो है, स्कैनिंग वाला ग्लो है, ठीक है, डिफ्यूज लाइट वाला ग्लो है। तो इफ़ेक्ट की बात किया जाए तो इफ़ेक्ट भी आपको यहाँ पे सारे मिल जाते हैं। एंड इन इफ़ेक्ट को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हो, जैसा आपको सही लगे। जैसे कि इनके ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे थ्रेशोल्ड, रेडियस, इंटेंसिटी वगैरह सारा देखने को मिल जाएगा। तो जैसा आपके वीडियो के ऊपर सही लगता है उस तरीके से एडजस्ट कर लेना, ठीक है। देन यहाँ पे अगर इसका आप ड्यूरेशन वगैरह बढ़ाना चाहते हो तो सिमिलरली आपको alight motion वाला इसमें भी ऑप्शन मिल जाता है। जितना दूर तक बढ़ाना चाहते हो वहाँ पे आ जाओ, फिर इसके ऊपर क्लिक कर देना, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि alight motion में हम करते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इफेक्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हो। एफएक्स में आपको सारे टाइप के इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाला भी, जैसे कि आपको alight motion में सारे मिलते हैं। मोशन टाइटल, मतलब कि इससे जो एनिमेटेड बैकग्राउंड वगैरह जो बनाया जाता है इसी की मदद से बनाया जाता है। फिर ब्लर एंड शार्पन का भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जो लेंस ब्लर वाला इफेक्ट जो कि काफ़ी ट्रेंड में है capcut ऐप में, वो सारे इफेक्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एक्स्ट्रा इफेक्ट्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये सब भी आप यहाँ पे अपने वीडियो के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। लाइक इसे मैं प्ले करके दिखाऊं तो देख सकते हो इस तरीके से ये वेब वाला बन गया जो कि हमने अभी सेलेक्ट किया था, ठीक है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, अगर आपको अप्लाई करना हो इफ़ेक्ट तो इफ़ेक्ट में आओ, बहुत सारे इफ़ेक्ट आपको मिल जाएंगे, जैसा चाहिए उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। मतलब कि जो capcut का स्पेशलिटी है कि उसमें बहुत सारे इफ़ेक्ट हमें मिल जाते हैं, वो आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। एंड alight motion का जो सबसे स्पेशल बात है जो कि उसे यूनिक बनाता है वो है उसका ग्रुपिंग का चीज़। मतलब कि ग्रुपिंग आप सिर्फ अभी के टाइम पे alight motion में ही कर सकते हो और कोई ऐप में ग्रुपिंग का ऑप्शन नहीं देता है, ठीक है। और इस ऐप में भी आपको ग्रुपिंग का ऑप्शन मिल जाता है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे कि हम यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर जाके कुछ टेक्स्ट लिख देते हैं।
उसके बाद डन कर लेते हैं तो फिर यहाँ पे फॉन्ट वगैरह का हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इसमें काफ़ी सारे ना आपको फॉन्ट मिल जाएंगे। मतलब कि जब आप लिरिक्स वीडियो बनाओगे तो उस समय आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। यहाँ पे काफ़ी सारे फॉन्ट आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो मैं इनमें से इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, सही लग रहा है। साइज़ को थोड़ा छोटा कर देते हैं हम यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके। एंड हाँ, ये आप मैनुअली जैसे कि capcut में होता है उस तरीके से भी साइज़ को छोटा कर सकते हो। एंड alight motion में जैसे ट्रांसफॉर्म के ऊपर जाके, स्केल के ऊपर जाके इस तरीके से छोटा किया जाता है, उस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। मतलब जिस भी ऐप में आप ज़्यादा कन्वीनियंट हो उस तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हो। सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे इसने दे दिया है, ठीक है। तो फिर से हम यहाँ पे एक बना लेते हैं डुप्लीकेट करके, इस बार एडिट पे जाते हैं, थोड़ा सा मैं इस टेक्स्ट में एक चेंज कर देता हूँ एंड इन्हें थोड़ा ऊपर नीचे कर देते हैं, ठीक है, कुछ ऐसा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने दो टेक्स्ट को ऐड कर लिया, ठीक है। तो दो टेक्स्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। अब मैं आपको ग्रुपिंग बना के दिखाता हूँ। जैसे कि आप alight motion में ग्रुपिंग बना सकते हो, सिमिलरली आप यहाँ पे भी बना सकते हो। आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन मिल जाता है, इसके ऊपर क्लिक करना, फिर जिसको जिसको ग्रुप में आपको डालना है उन दोनों को सेलेक्ट कर लो, क्रिएट के ऊपर क्लिक कर दो, ग्रुप बन गया, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो। अब जो भी इफेक्ट आप इसके ऊपर अप्लाई करोगे वो दोनों टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई होगा। लाइक यहाँ पे हम एफ एक्स के ऊपर क्लिक करते हैं, फिर प्लस के ऊपर क्लिक करते हैं, सेवर में जाते हैं, इसे सेलेक्ट करते हैं, तो ये इफेक्ट आप देख पा रहे हो दोनों के ऊपर अप्लाई हो रहा है, जैसे कि alight motion में होता है, ठीक है। तो आपको alight motion वाला सारा फंक्शन यहाँ देखने को मिल जाता है, capcut वाला सारा फंक्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, ओके। तो ये एक अच्छा video editing app हो सकता है आपके लिए। जैसे कि आपको यहाँ पे ये नल जो होता है, null camera, camera tracking and camera movement, वो दोनों ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं। नल वाले भी मिल जा रहा है, जो कि alight motion के कुछ स्पेशल फीचर जैसे कि नल, कैमरा, ग्रुपिंग, वो सारे मिल जाते हैं। capcut का जो स्पेशल फीचर है एफएक्स वगैरह, मतलब कि इफेक्ट वगैरह, वो आपको यहाँ मिल जाता है। तो ये एक अच्छा video editing app हो सकता है आपके लिए, आप इसे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट चीज़ों को यूज़ वगैरह करके दिखा दिया कैसे क्या करना है। अब वीडियो को सेव करने के लिए जस्ट आप यहाँ पे क्लिक करना एंड सेव हो जाएगा। अब बात रही कि ये एप्लीकेशन आपको कहाँ पे मिलेगा, तो इस एप्लीकेशन के लिए आपको कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं, आप सिंपली से गूगल प्ले स्टोर पे आ जाओ एंड यहाँ पे आप ब्लर लिख देना। बट जब आप ब्लर लिखोगे तो लास्ट में एक और आर ऐड कर देना है, फिर आपको सर्च करना है, ठीक है। देन सर्च करोगे तो ये आ जाएगा, देख सकते हो। फिर इसे आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेना, ओके। तो ये था एप्लीकेशन एंड इसकी ये ये खूबियाँ थी, <laughs> और अगर आप चाहो तो इन्हें यूज कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।